प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
प्रभु ने एक बार और इस तरह से जो मौका दिया है उसके लिए मैं प्रभु का बहुत शुक्रगुजार हूँ। एक्चुअली इस तरह से एक साथ बैठकर प्रभु के वचन से चुने हुए विषयों का अध्ययन अपने आप में एक बहुत अद्भुत बात है। हम इस बात को याद रखें कि आज हमारे चारों तरफ इस तरह के तमाम सारे देश हैं जहाँ लोगों को प्रभु का वचन खोलकर पढ़ने या अध्ययन की सुविधा नहीं है। बहुत कड़ाई से मसीहियों का दमन हो रहा है। आज इसी एक हफ्ते में हमारे सामने जो डेवलपमेंट हुआ है अफगानिस्तान में, किस तरह से मसीही विश्वासियों की आज़ादी छीन ली गई है, इस कारण फिर से मैं प्रभु को धन्यवाद देना चाहता हूं कि प्रभु ने इस तरह से एक मौका दिया कि हम बड़े आराम से प्रभु के वचन की घोषणा खुलकर कर सकते हैं। पिछले दो हफ्ते हमने परमेश्वर के वचन का अध्ययन किया। मैंने ये बात बार-बार आप सबको बताई थी कि परमेश्वर का वचन अपने आप में एक बहुत ही विशाल विषय है जिसका अध्ययन हम आरंभ करते हैं तो कहाँ से आरंभ किया जाए, कहाँ समाप्त हो, ये सोचना भी मुश्किल है। अपने आप में इतना व्यापक विषय है। ये प्रभु की दया है कि आ, प्रभु ने हमको ये मौका दिया कि इस तरह से हम इस व्यापक विषय के एक एस्पेक्ट को स्पर्श करके वहां से क्रमबद्ध तरीके से आगे बढ़े। मैं फिर से दो बातें याद दिलाना चाहता हूं, क्योंकि कई बार ये दोनों बातें फैक्ट होने के बावजूद हम भूल जाते हैं। पहली बात यह है कि जो लोग ये दावा करते हैं कि वे मसीही हैं, जो लोग ये दावा करते हैं कि बाइबल हमारी विशिष्ट पुस्तक है, इनमें से हर व्यक्ति बाइबल विश्वासी नहीं होता है।
मसीही जगत में बाइबल को पूर्ण रूप से वर्जित करने वाले चर्च से लेकर या चर्चस से लेकर बाइबल को पूर्ण रूप से रिजेक्ट करने वाले चर्चस, और सबका दावा है कि हम मसीही हैं, ये मसीही नहीं है। ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूं। यदि कोई व्यक्ति बाइबल को रिजेक्ट कर देता है, बाइबल को प्रभु का वचन नहीं मानता है, तो वो मसीही नहीं है। लेकिन लोगों को अपने आप को मसीही कहना बड़ा अच्छा लगता है। इस कारण जिन चर्चेस में बाइबल का पढ़ना पूरी तरह से वर्जित है या था, वहां से लेकर जो लोग बाइबल को पूरी तरह से रिजेक्ट करते हैं, जैसे यूनिटेरियंस, वहां तक सभी अपने आप को मसीही बोलते हैं। लेकिन मैं याद दिलाना चाहता हूं कि असली जो मसीही लोग हैं वे वो लोग हैं जो प्रभु के वचन को जैसा जैसा प्रभु का वचन कहता है वैसा ही मान लेता है। ब्रदरन, विश्वासी लोग उस कैटेगरी में आते हैं जो प्रभु के वचन को जैसा है जहां है उस आधार पर प्रभु के वचन को मानते हैं। और मैंने कहा था कि हम हमारे बारे में जो, आम, जो शब्द हमें यूज करना चाहिए वो है हम धर्मनिष्ठ लोग हैं। धर्मनिष्ठ का मतलब है कि हम प्रभु के वचन को जैसा है वैसा का वैसा मानते हैं। इसके लिए आ, एक और शब्द का उपयोग किया जा सकता है और किया जाता है, और वो है सन संरक्षणावादी लोग, जो प्रभु के वचन को बिना किसी फेर बदल के उसको संरक्षित रखने की कोशिश करते हैं। कंजर्वेशन शब्द हमने सुना है। नेचर कंजर्वेशन पे इन दिनों बहुत जोर दिया जा रहा है, और नेचर कंजर्वेशन पर इतना जोर दिया जा रहा है कि आज हिंदुस्तान में एक सड़क चलते पागल कुत्ते ने, जिसने सौ लोगों को काट खाया है, उसका आप मार नहीं सकते। मार दिया तो आपको पकड़ के जेल में डाल दिया जाएगा। कंजर्वेशन पर इतना ज्यादा एम्फेसिस है कि आज मनुष्य से ज्यादा जानवरों को अधिकार दिए गए हैं। हम लोग प्रभु के वचन के मामले में कंजर्वेटिव है, जैसा है उसको हम वैसा का वैसा मानते हैं और वैसा का वैसा सिखाते हैं। तो मैं याद दिलाना चाहता हूं कि हम लोग जो कंजर्वेटिव मसीही लोग हैं, हम लोगों के लिए जो करेक्ट वर्ड है कंजर्वेटिव, धर्मनिष्ठ या यथास्थितिवादी। यथास्थितिवादी का मतलब है जैसा है, हम प्रभु के वचन में किसी तरह का फेरबदल नहीं करेंगे, जोड़ बाकी गुणा भाग नहीं करेंगे। ऐसे लोगों को प्रभु के वचन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण स्टेटमेंट्स याद होने चाहिए जो मैंने आपके सामने पिछले हफ्ते रखे थे, जिसमें से पहला था दूसरा तिमोथी तीसरा अध्याय 16 और 17, दूसरा था पहला पतरस पहला अध्याय 20 और 21, तीसरा था भजन एक सौ सैंतालीस उन्नीस और 20, और चौथा था निर्गमन की पुस्तक पांचवा अध्याय 1 और 2। इन दोनों बातों को, लास्ट दो पदों को मैं फिर से रिव्यू करना चाहता हूं। ब्रदरन मंडली में लोगों के बीच में एक बड़ी गलतफहमी पिछले 50 सालों में गॉस्पेल लिटरेचर सर्विस द्वारा पब्लिश्ड एक ट्रैक्ट के कारण, जिसका हिंदी टाइटल है बलि-, अ, बलिदान और इंग्लिश में है सैक्रिफाइस, इस ट्रैक्ट के कारण एक गलतफहमी ब्रदरन विश्वासियों के बीच में पैदा हो गई थी कि बाइबल के बाहर भी प्रभु का पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखे गए ग्रंथ हैं। मैंने प्रभु के वचन से ये बात याद दिलाई कि पवित्र आत्मा से प्रेरित ग्रंथ बाइबल के बाहर कहीं नहीं है, और भजन संहिता एक सौ सैंतालीस के 19वें और 20वें पद को देख लीजिए, जहां यह स्पष्टतया प्रभु का वचन कहता है कि प्रभु ने पुराने नियम में अपना वचन सिर्फ यहूदियों को और यहूदियों के द्वारा दिया। ये दोनों बातें जरूरी है, सिर्फ यहूदियों के द्वारा दिया और सिर्फ यहूदियों को दिया। दुनिया के सारे धर्म, इस्लाम को छोड़कर दुनिया के सारे धर्म और उनके सारे धर्म ग्रंथ पुराने नियम के काल में ही लिखे गए थे। पुराने नियम, पुराने नियम और ये जो धर्म ग्रंथ हैं, जैसे हिंदुओं के वेद हैं या, अ, जैनियों की पुस्तकें हैं, बुद्ध लोगों की पुस्तकें हैं या टाओ, शिंटो, ये सब पुराने नियम के समकालीन हैं। तो पुराने नियम में प्रभु का वचन साफ-साफ बताता है कि पुराना नियम जब लिखा गया था पवित्र आत्मा की प्रेरणा से, तब प्रभु ने उसके समकालीन किसी को पवित्र आत्मा की प्रेरणा नहीं दी। पवित्र आत्मा की प्रेरणा सिर्फ यहूदियों को दी गई। और प्रभु का वचन भजन एक सौ सैंतालीस के 19 और 20 में यह भी बताता है कि प्रभु ने इस तरह से किसी भी जाति से व्यवहार नहीं किया और अन्य लोगों ने प्रभु के नियमों को नहीं जाना। इस कारण ये जो गलतफहमी बहुत सारे खासकर ब्रदरन लोगों में है, ये गलतफहमी कि प्रभु ने अपना वचन दूसरों को भी दिया है, पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखा गया वचन दूसरे धर्मों में है, ये एक बड़ी भारी गलतफहमी है। आ, इस गलतफहमी को आ, और भी ज्यादा आ, लोगों के बीच में प्रचार किया है सीएसआई लोगों ने। सीएसआई के काफी लोगों ने इसको बहुत अधिक इसका प्रचार किया है कि अन्य जो धर्म ग्रंथ है उनमें भी पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखे गए प्रभु के वचन हैं, लेकिन प्रभु का वचन इससे इनकार करता है। जहां तक नए नियम का काल है, नए नियम के काल के समकालीन कंटेम्प्ररी दुनिया में कोई भी धर्म ग्रंथ नहीं है। इस कारण कोई भी यह दावा नहीं कर सकता कि उन ग्रंथों में कहीं नए नियम की सच्चाइयां तो नहीं है। कोई भी ग्रंथ नहीं है, सब नए नियम के पहले लिख, लिखे जा चुके थे, एक को छोड़कर, जिसके बारे में मैं अभी याद दिलाऊंगा। और जहां तक नए नियम की बात है, नए नियम की सत्ताईसों पुस्तकें मसीही विश्वासियों के द्वारा आई हैं, किसी भी गैर मसीह के द्वारा नहीं। ये बात मैं आपको स्पष्टतया बताना चाहता हूं, क्योंकि पवित्र आत्मा की प्रेरणा से भविष्यवक्ताओं ने जब ये पुस्तकें लिखी, तब भविष्यवक्ता की प्रेरणा सिर्फ प्रभु यीशु के द्वारा, जिन्होंने नया जीवन पाया है, उन्हीं लोगों को दी गई थी। मैं ये भी याद दिलाना चाहता हूं कि यहूदियों के बाहर पुराने नियम में किसी ने परमेश्वर को नहीं पहचाना था। फिरौन से निर्गमन के पांचवें अध्याय के पहले और दूसरे पद में हम देखते हैं, फिरौन से वहां हम ऐसा पढ़ते हैं, इसके पश्चात मूसा और हारून ने जाकर फिरौन से कहा, इसराइल का परमेश्वर यहोवा यूं कहता है, मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे कि वे जंगल में मेरे लिए पर्व करे। फिरौन ने, यहोवा कौन है? यहोवा कौन है कि मैं उसका वचन मानकर इसराइलियों को जाने दूं? मैं यहोवा को नहीं जानता, मैं इसराइलियों को जाने नहीं दूंगा। याद रखें कि इजिप्शियंस दुनिया के सबसे प्राचीन धर्मों में से एक है। इवन पुराने नियम की कई पुस्तकें जो लिखी गई थी उसके पहले इजिप्शियन धर्म अपने पीक पर पहुंच चुका था, लेकिन इजिप्शियन फरोन जो फिरौन है उसने साफ कहा, कौन यहोवा कौन, मैं नहीं जानता। इस बात को मैं बार बार याद दिलाना चाहता हूं कि प्रभु यीशु के द्वारा जो उद्धार है उसके बारे में बाइबल के बाहर कहीं भी कोई रेवलेशन नहीं है। बाइबल से काफी कुछ कॉपीज की गई हैं या जो नकल उतारा गया है मुस्लिम्स के धर्म ग्रंथ कुरान में। मैं इस बात को याद दिलाना चाहता हूं कि पवित्र बाइबल के कंप्लीट हो जाने के 700 साल के बाद वो धर्म आया था और उसके जो स्थापक थे वो यहूदियों के धर्म ग्रंथों और मसीहियों के धर्म ग्रंथों से पूरी तरह से परिचित थे।
और इस कारण यहूदियों के और मसीहियों के धर्म ग्रंथों से काफी सारी बातें हम कुरान में देखते हैं। लेकिन आ, आज जो लोग सुन रहे हैं प्रभु का वचन, इनमें से मेरा अनुमान है ज्यादातर लोगों ने नहीं पढ़ा है। मैं बताना चाहता हूं कि बाइबल में जो कुछ कहा गया है उनमें से बहुत सी बातें उसके एग्जैक्टली विरुद्ध कही गई हैं और इसीलिए मुस्लिम्स बाइबल में कही हुई बातों को इनकार करते हैं। जैसे हम जानते हैं कि आम, इब्राहिम ने अपने पुत्र इसहाक को बलिदान के लिए ले जाकर वेदी पर बांध कर लिटाया था, लेकिन वो लोग कहते हैं, दावा करते हैं कि इश्माएल के साथ ऐसा हुआ था। तो बाइबल में जो बातें कही गई हैं उनमें बहुत सारी बातें बाइबल के बाइबल के कंप्लीट हो जाने के 700 साल के बाद लिखी गई है। बहुत सारी बातें कॉपी की गई हैं, लेकिन आ, उनका मूल उद्देश्य बाइबल में जो कहा गया है उसको ऐसा का ऐसा लोगों के सामने रखना नहीं है, बल्कि उसको तोड़ मरोड़ कर पेश करना है। इसको भी जरा मन में रखें। तो पवित्र बाइबल के अलावा, पवित्र बाइबल की छियासठ पुस्तकों के अलावा दुनिया की, दुनिया के किसी भी पुस्तक में पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखा हुआ एक वाक्य भी नहीं मिलता है। अगली बात इससे संबंधित जो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं वो ये है कि कई बार मसीही जगत में ऐसे लोग हमको मिलते हैं जो प्रभु के वचन को किसी ना किसी तरह से प्रभु के वचन के अधिकार को, अथॉरिटी को चैलेंज करते हैं। ये कई लेवल पर हो सकता है, बहुत सारे लेवल पर हो सकता है, उसमें से एक आध मैं बताऊंगा। लेकिन लोग प्रभु के वचन के वचन की जो निस्तुल्यता है, मतलब इस, इसकी तुलना दुनिया में किसी चीज से नहीं की जा सकती। इस कारण बाइबल के लिए जो शब्द सही रीति से हमें यूज करना चाहिए उसमें से पहला शब्द है प्रभु का वचन अनोखा है। अनोखे का मतलब यह है कि वो अपने आप में ऐसा है जिसकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती। उसी चीज को अपन हिंदी में अतुल्य भी बोलते हैं, जिसकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती। उसी को अपन हिंदी में बेजोड़ बोलते हैं, उस, उसकी कोई जोड़ी नहीं है।
तो प्रभु के वचन के लिए जो शब्द हमेशा हमारे मन में रहने चाहिए, ये शब्द मैंने एक से अधिक शब्द इसलिए बताया कि इसमें से कम से कम कोई ना कोई तो हमारे दिमाग में रह जाएगा। ये अनन्य है, मतलब ऐसा कोई अन्य नहीं है, अनोखा है, अतुल्य है, इसकी तुलना किसी से नहीं हो सकती है। अद्वितीय है, मतलब इस तरह का दूसरा नहीं है। बेजोड़ है, इसका मतलब इसकी, इसकी जोड़ का और कोई नहीं है। इस बात को याद रखकर हम आगे बढ़ें। लेकिन फिर से मैं आपको बताना चाहता हूं, कोई भी व्यक्ति डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्रभु के वचन के अनोखेपन को चैलेंज करता है तो इस बात को याद रखें कि वो व्यक्ति विश्वास से या तो गिर चुका है या गिरने की कोशिश में है। आप पूछेंगे ब्रदर ऐसा भी होता है क्या? आ, मतलब मसीही लोग प्रभु के वचन को चैलेंज कर सकते हैं क्या? करते हैं। एक उदाहरण मैं दूं, आ, आप में से कुछ लोगों को, सेलेक्टेड कुछ लोगों को मालूम है कि मैंने कई विषयों में स्पेशलाइज किया है, जिसमें से एक है Bible and science. Bible and science में मैंने चूंकि स्पेशलाइज किया है, इस, इसको मसीही जगत में कई लोग जानते हैं, सब लोग नहीं जानते लेकिन कई लोग जानते हैं। और कई बार जब मैं जवानों के बीच में संदेश देता हूं और जब मैं जवानों से बोलता हूं, और ये मेरी आदत है, मैं जब युवा लोगों से बोलता हूं तब इस बात को कई बार दोहराता हूं कि बाइबल पवित्र आत्मा की रचना से या पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखा गया एक ग्रंथ है, इसलिए शत प्रतिशत एक्यूरेट है, सही है। मुझे मालूम है जब भी मैं ये प्रस्ताव बोलता हूं तो दो ढाई सौ लोग यदि बैठे हुए हों तो उसमें दो ढाई लोग जरूर विचलित हो जाते हैं। आप पूछेंगे ढाई लोग कैसे विचलित हो जाते हैं? आ, ढाई मैंने इसलिए कहा कि दो लोग पूर्ण रूप से विचलित हो जाते हैं और कुछ लोग बड़े अनिश्चय की स्थिति में रहते हैं। ये ब्रदर जॉनसन कह रहे हैं कि बाइबल शत प्रतिशत एक्यूरेट है, मैं इसमें कई गलतियां दिखा सकता हूं। और अक्सर ऐसा होता है कि इस तरह के लोग जब क्वेश्चन आंसर आवर आता है तो खड़े होके कोई ना कोई प्रश्न पूछ ही लेते हैं। उनको लगता है हमने बड़ा तीर मार लिया, हमने ब्रदर जॉनसन ने जो बात कही थी उस बात का खंडन कर दिया। जॉनसन कह रहे थे कि बाइबल एक अनोखी पुस्तक है जिसमें कोई गलती नहीं है, और अभी मैंने बता दिया कि गलती है।
एक्चुअली इनमें से अधिकतर लोग ये नहीं जानते कि बाइबल की जो तथाकथित गलतियाँ जिसको पब्लिक के सामने वो बता रहे हैं, इन ये पिछले सौ साल से नास्तिक लोग या 200 साल से नास्तिक लोग बोलते आए हैं और मसीही जगत में जिन लोगों ने बाइबल एंड साइंस में स्पेशलाइज किया है, वे उन, वो, वे वे लोग फ़र्स्ट मंथ उस कोर्स, वो कोर्स जो कई सालों का है उसकी स्टडी के फ़र्स्ट मंथ में ही ये सारे प्रश्न पढ़ भी चुके हैं, उसका उत्तर भी जानते हैं। और कई बार जब मैं उत्तर देता हूँ तो उन लोगों का चेहरा उतर जाता है, इसलिए मैं कई बार प्रार्थना करता हूँ, प्रभु इस ऑडियंस में यदि किसी को लग रहा हो कि प्रभु के वचन में गलतियाँ हैं, कम से कम वो अपना मुँह ना खोले, मुझे बोलना नहीं पड़ेगा। तो मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज जो जो प्रभु के विश्वासी लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, ये लोग दो बात समझ लें। नंबर वन, यदि आपके मन में ये फीलिंग है कि अरे ये ब्रदर जॉनसन कह रहे हैं कि बाइबल में हर चीज शत प्रतिशत एक्यूरेट है, ब्रदर जॉनसन ने बाइबल ढंग से नहीं पढ़ा होगा। ये प्रश्न मुझसे कई बार लोग पूछते हैं, आपने बाइबल छियासठ पुस्तकें पढ़ रखी हैं क्या? एक बार तो अति हो गई जब एक बुज़ुर्ग ने पूछा कि तू आठवीं क्लास से आगे पढ़ा है क्या? बाकायदा उस तू शब्द का उपयोग किया, आठवीं क्लास से आगे तूने पढ़ाई की है क्या? मैं सभी भाई और बहनों को याद दिलाना चाहता हूँ, कोई भी व्यक्ति इस तरह से प्रभु के वचन की एक्यूरेसी को उसके ऊपर प्रश्न लगाता है तो यकीन मानिए कि वो व्यक्ति या तो विश्वास का त्याग अपने हृदय के अंदर कर चुका है या त्याग करने की मंजिल पर है। दूसरी बात, आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें से यदि किसी भाई या बहन के मन में प्रभु के वचन संबंधित कोई डाउट है, किसी तरह की शंका हो, मुझे भेज दीजिए। प्रभु ने मदद की तो मैं उस शंका का आने वाले दिनों में, क्योंकि हम बाइबल का ही अध्ययन कर रहे हैं, तो आने वाले दिनों में शंका समाधान करने की मैं कोशिश करूँगा। लेकिन आपके मन में यदि कोई शंका है और उसके समाधान के लिए मुझे भेजने के बदले यदि आप उसे अपने मन में दबाए रखें और ये बोलते रहें कि ब्रदर जॉनसन आपको लग रहा है कि इसका उत्तर आप दे देंगे, लेकिन नहीं नहीं, इसका कोई उत्तर नहीं है, यहाँ बाइबल में गलती हुई है, तो यकीन मानिए मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, आप अपने विश्वास के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। ऐसा ना करें।
ये पृष्ठभूमि के रूप में आज बोलने के बाद इसके बारे में हम प्रभु ने मदद की तो कुछ और बातें विस्तार से देखेंगे, लेकिन पृष्ठभूमि में इन सब बातों का बोलना और ये जोर देकर आपके सामने रखना जरूरी है कि प्रभु का वचन अनोखा है, अद्वितीय है, ऐसा, ऐसी कोई पुस्तक इस दुनिया में नहीं है, बेजोड़ है, इसकी जोड़ी का कोई पुस्तक इस दुनिया में नहीं, क्योंकि पवित्र आत्मा के प्रेरणा से सिर्फ एक ही पुस्तक लिखी गई है और वो है पवित्र बाइबल की छियासठ पुस्तकें। कैथोलिकों की बाइबल में छह पुस्तकें और हैं, वो जब आएगा, जब उसका मौका आएगा तब अपन उसको देखेंगे कि वो वहां क्यों है और वो प्रभु की प्रेरणा से लिखी गई है, पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखी गई है या नहीं है, लेकिन वो अभी हमारा विषय नहीं है। छियासठ और सिर्फ छियासठ पुस्तकें हैं जो पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखी गई हैं। इस पुस्तक को और थोड़ा सा डिटेल देखने के लिए मैं आपके सामने एक और बात रखना चाहता हूं, वो है पवित्र बाइबल के बारे में पवित्र बाइबल में ही जो शब्द मिलते हैं। आप पूछेंगे इसका क्या महत्व है? पवित्र बाइबल पवित्र बाइबल के ही बारे में जिन नामों का उपयोग करता है उसका क्या महत्व है? बहुत महत्व है। आज दुनिया में जो हजारों भाषाएं और दस हजारों में जो संस्कृतियां हैं, उनके अध्ययन से एक बात स्पष्ट हुई है कि जो समूह जिस बात को जितना अधिक महत्व देता है, उस संस्कृति में या उस समूह में उस बात से संबंधित उतने ही अधिक शब्द होते हैं। जिसका मतलब यह हुआ कि पवित्र बाइबल चूंकि एक अनोखी पुस्तक है, इसलिए निश्चित रूप से पवित्र बाइबल में बाइबल के बारे में अनेक शब्द होने चाहिए। जी हाँ, ये एक्सपेक्टेशन बिल्कुल सही है। पवित्र बाइबल में पवित्र बाइबल के ही बारे में अनेक शब्द हैं। संख्या इतनी ज्यादा है कि वे सारे शब्द मैं आपके सामने रख नहीं पाऊंगा, लेकिन उनमें से कुछ रखूंगा। उसके पहले एक दो बात और। हम एस्किमोस के बारे में जानते हैं। एस्किमो लोग जो ऐसे प्रदेश में रहते हैं जहां साल में बारह महीने बर्फ ढकी रहती है। ऐसा अनुमान है कि जो लोग बारह महीने बर्फ से ढके हुए प्रदेश में रहते हैं, इन एस्किमोस के बीच में बर्फ के लिए या आइस के लिए सौ से डेढ़ सौ अलग-अलग शब्द हैं। मेरे आपके लिए तो बर्फ बर्फ है, ज्यादा से ज्यादा हुआ तो हम हिंदी में एक शब्द का और उपयोग करेंगे, वो है हिम। लेकिन एक्चुअली हिम बर्फ नहीं होता है, ये मैं याद दिला दूँ। हिम कुछ और चीज है जो खासकर जनरली हिमालय वगैरह में पाई जाती है, जो लाइट को ऐसा रिफ्लेक्ट करता है कि आदमी कई बार टेम्पररी या परमानेंट रूप से अंधा हो जाता है। सही रीति से कहा जाए तो हिम उसको बोलते हैं जिसको अंग्रेजी में स्नो भी कहा जाता है। स्नो एक प्रकार का आइस है, लेकिन आइस नहीं है। तो ज्यादा से ज्यादा हुआ हिंदी में दो शब्द हैं। आप शायद एक और शब्द कहीं से ढूंढ ढांड के निकाल लाएँ, लेकिन मेरी जानकारी में तो नहीं है। तो जिस संस्कृति में या जिस समूह में जिस चीज को बहुत महत्व दिया जाता है उसके लिए बहुत शब्द होते हैं। मैं एक ऐसे प्रदेश में बैठकर आपसे बात कर रहा हूँ जो कृषि प्रधान है। ये मैं जिस मकान में रहता हूँ, लगभग चार साढ़े चार हजार स्क्वायर फुट जमीन है। अ, मेरा अनुमान है कि कम से कम इस छोटे से प्लॉट में छह सात बड़े पेड़ हैं, कम से कम चार नारियल के पेड़ हैं जिसमें, और हमको कम से कम सात आठ प्रकार के की उपज इसमें से मिलती है। चूँकि ये कृषि प्रधान क्षेत्र है, इसलिए हम तो अपन हिंदी में बोलते हैं फसल या फल पक गया है, लेकिन उस पक गया है के लिए यहाँ की जो स्थानीय भाषा है इसमें कम से कम पाँच या छह अलग-अलग शब्द हैं जो पके हुए फल के इवन पकने के विभिन्न स्टेजेस को प्रदर्शित करता है। इसी तरह से प्रभु का वचन जो मेरे आपके जीवन में एक अति प्रधान या निर्णायक रोल प्ले करता है, उसमें प्रभु के वचन के अपने स्वयं के बारे में इस कारण कई सारे शब्द हैं, जिनमें सबसे पहला शब्द जो मैं आपकी, आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ वो है पवित्र शास्त्र। हिंदी में जो कई बाइबल हैं उनमें से एक बाइबल के ऊपर उस पे मछली का चिन्ह बना हुआ है, इसके कारण कई लोग उसको मछली बाइबल बोलते हैं। एक्चुअली वो न्यू अमेरिकन स्टैंडर्ड बाइबल का हिंदी अनुवाद है। उसके ऊपर बड़े अक्षरों में पवित्र शास्त्र लिखा गया है जो कि ग्रीक से आया है। ग्रीक में ग्राफे नाम का शब्द उपयोग में आया है और इसको हम प्रभु के वचन में किन पदों में देखते हैं उनमें से कुछ पद मैं आपको आपकी स्टडी के लिए दे रहा हूँ।
मैं जो रेफरेंस बोलूँगा उसमें से कुछ तो पढ़ूँगा, कुछ सिर्फ रेफरेंस देता चला जाऊँगा और दया करके उसको नोट करते चले जाएँ, जिससे कि आप बाद में इन चीजों को और विस्तार से स्टडी कर सकें। जैसा मैंने एक क्लास में याद दिलाया था, Bible Study के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज एक बाइबल, एक डायरी, एक पेन। कृपया इन पदों को नोट करते चले जाएँ और फ्री टाइम में इनको जरा पढ़ते चले जाएँ। मरकुस बारह दस, पंद्रह का अट्ठाईस, लूक चार का इक्कीस, रोमियो चार का तीन, रोमियो चार तीन, गलातियों चार तीस, दूसरा तिमोथी तीन सोलह, दूसरा पतरस एक बीस। इन सब जगह पवित्र शास्त्र शब्द का उपयोग हुआ है। कुछ ट्रांसलेशंस में थोड़ा सा अंतर हो सकता है। ये सब प्रभु के वचन के लिए प्रभु के वचन के ही द्वारा लिखा गया एक शब्द है। ग्राफे का मतलब है एक्चुअली लिखित रूप में, लेकिन उसका अनुवाद पवित्र शास्त्र इसलिए होता है कि ग्राफे का जो उपयोग है वो उस अर्थ में होता है। ब्रदरन मूवमेंट जो इंडिया और इंडिया के बाहर आरंभ हुआ, इन सब जगह शुरू के की जो कम से कम दो पीढ़ियाँ हैं, उसमें बड़े बुजुर्ग लोग जब बच्चों से कहते थे बेटा पुस्तक ले आ, ब्रिंग द बुक, तो उसका मतलब ये होता था कि बाइबल लेके आओ। बचपन में मेरा एक विचित्र अनुभव हुआ जब मैं अपने नाना के साथ रहा। संध्या के समय नाना ने कहा कि बेटा पुस्तक ले आ, तो मैंने कहा कि नाना जी कौन सी पुस्तक? उनको बताना पड़ा पुस्तक मेरी नजर में सिर्फ एक है, वो है धर्मशास्त्र। तो कम से कम ब्रदरन कम्युनिटी में शुरू की जो दो पीढ़ियाँ हैं वे लोग भी इसी सेंस में, ग्राफे वाले सेंस में ही पुस्तक शब्द का उपयोग करते थे। पुस्तक वो तो सिर्फ पवित्र बाइबल है, पुस्तकें मनुष्य के द्वारा रचित हैं। तो प्रभु के वचन में ही ग्रीक में एक एक शब्द है ग्राफे, या जिसका अनुवाद हिंदी में हुआ है पवित्र शास्त्र, और कम से कम एक बाइबल ट्रांसलेशन उसमें जो न्यू अमेरिकन स्टैंडर्ड के इक्वल है उसमें पवित्र शास्त्र नाम आया है। दूसरा एक शब्द जिसका कई जगह अनुवाद हुआ है वो है लोगोस।
आदि में वचन था, वो लोगोस। लेकिन नए नियम में कई जगह लोगोस का अनुवाद परमेश्वर का वचन या परमेश्वर के वचन के रूप में हुआ है। मरकुस, आई एम सॉरी, यूहन्ना दस का पैंतीस, इब्रानियों चार बारह, परमेश्वर का वचन आ, हर एक दो धारी तलवार से ज्यादा धारदार है। इब्रानियों चार बारह, पहला थिस्सलुनीकियों दो का तेरह। इसके अलावा और भी बहुत तरीके से इस बहुत बहुत सारे पद हैं जिसमें यह रेफरेंस आया है। इसके अलावा एक और शब्द जिसका उपयोग प्रभु के वचन के लिए डायरेक्टली किया गया है, उसका अनुवाद हमारी भाषाओं में बहुत गलत तरीके से हुआ है और बहुत गलत तरीके से होने के कारण कई बार हम उसकी गहराई को नहीं समझ पाते हैं। अंग्रेजी में सही अनुवाद हुआ है टेस्टामेंट, उसका आज की भाषा में कहा जाए तो अंग्रेजी में होगा कवेनेंट, जिसका हिंदी अनुवाद सही सही हिंदी अनुवाद है वाचा। आ, मैंने भारतीय भाषाओं में कुछ अध्याय कुछ अनुवाद देखे हैं जहां पुराना करार और नया करार कहा गया है। करार वाचा नहीं है, करार का मतलब है एग्रीमेंट। एग्रीमेंट एक ऐसी चीज है जहां दोनों पार्टीज को कुछ ना कुछ करना पड़ता है और कोई भी पार्टी उस एग्रीमेंट को एक निश्चित कंडीशन पर ब्रेक कर सकती है। उससे बेहतर ट्रांसलेशन है हिंदी का, पुराना नियम और नया नियम। लेकिन एक्चुअली सही शब्द वाचा है, पुरानी वाचा, नई वाचा। और ये शब्द जो है वाचा या कवनेंट, ये प्रभु के वचन के लिए कई जगह आया है, कई जगह। उदाहरण के लिए पहला कुरिन्थियों ग्यारह का पच्चीस, दूसरा कुरिन्थियों तीसरा अध्याय छह और चौदह। इससे संबंधित एक पद मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, जहाँ इस शब्द का उपयोग हुआ है। यहाँ इस शब्द का उपयोग आ, पहले पद पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं बताऊँगा। इब्रानियों की पत्री बारहवां अध्याय, इब्रानियों की पत्री नौ का पंद्रहवां पद, इब्रानियों नौ का पंद्रह। इसी कारण वह मतलब प्रभु यीशु नई वाचा का मध्यस्थ है, ताकि उस मृत्यु के द्वारा जो पहली वाचा मतलब पुरानी वाचा के समय के अपराधों से छुटकारा पाने के लिए हुई है, बुलाए हुए लोग प्रतिज्ञा के अनुसार अनंत जीवन की आ, मीरास को प्राप्त करें। मीरास शब्द का उपयोग भी हम आजकल नहीं करते हैं। यहाँ वाचा शब्द दो बार आया है, नई वाचा, पहली वाचा। पहली वाचा से यहाँ पर तात्पर्य पुराने नियम से है और नई वाचा से तात्पर्य परमेश्वर ने अपने बच्चों से जो नई वाचा बांधी है उससे है। ये जो नई वाचा बांधी है, जिस नई वाचा के कारण हम में से हर व्यक्ति को उद्धार पाने के समय ही याजक बना दिया गया था, उस नई वाचा का विस्तार से वर्णन सत्ताईस पुस्तकों में दिया गया है। मैं फिर से आपको याद दिलाना चाहता हूं, पुराने नियम में परमेश्वर ने यहूदियों से वाचा बांधी थी। उस वाचा का जो पूर्ण डिटेल है, मतलब वाचा, वाचा से संबंधित आज्ञाएँ, आज्ञा से संबंधित परमेश्वर ने अपने लोगों की कैसे अगुवाई की और परमेश्वर के लोगों ने किस तरह से परमेश्वर के प्रति आभार जताया या ना जताया, ये सब उस पुरानी वाचा से संबंधित बातें हैं। इसलिए पुरानी वाचा से संबंधित बातों का लिखित रिकॉर्ड पुराना नियम, वो ओल्ड टेस्टामेंट या पुरानी वाचा कही गई। हिंदी अनुवाद करते समय उसको पुराना नियम नाम रख दिया गया, बहुत उसके कारण बहुत गलतफहमी हुई है। सही शब्द होना चाहिए था पुरानी वाचा, जो पुराने नियम के अर्थ को स्पष्टतया बताता। मैं फिर से याद दिला दूँ, पुराने नियम में के समय परमेश्वर ने अपने चुने हुई जनता के साथ जो वाचा बांधी थी, और वाचा बांधने के बाद उस वाचा के अनुसार परमेश्वर ने अपने बच्चों का जिस तरह से ख्याल रखा, और परमेश्वर के बच्चों ने जिस तरह से परमेश्वर के वाचा की उपेक्षा की, इन सबका पूरा डिटेल उनतालीस पुस्तकों में मिलता है। चूँकि इन उनतालीस पुस्तकों का संबंध पुरानी वाचा से है, इसलिए इन उनतालीस पुस्तकों को पुरानी वाचा कहा जाता है। उसी तरह से पेंतिकोस्त के दिन परमेश्वर ने एक और वाचा बांधी। पुराने नियम में वाचा सिर्फ यहूदियों से बांधी गई थी। नए नियम की वाचा में परमेश्वर ने यहूदियों और अन्य जातियों के अंतर को पूर्ण रूप से लोप कर दिया। इवन पुरुष और स्त्री का जो अंतर है वो भी लोप कर दिया। आ, किस तरह से लोप किया वो अलग विषय है, मैं अभी विस्तार में नहीं जाऊँगा। अब ना तो यहूदी है, ना अन्य जाति है, ना ना स्वामी है, ना गुलाम है। अब सबके सब मसीह में एक हैं। यह है नई वाचा का एक उदाहरण। नई वाचा अपने आप में बहुत व्यापक है, उसमें से जस्ट एक उदाहरण मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। इस नई वाचा की एक विशेषता यह है कि अब ना तो कोई तंबू है आराधना के लिए, मिलाप वाला तंबू, ना तो कोई तंबू है, ना कोई मनुष्य के द्वारा निर्मित देवालय है, बल्कि अब पवित्र आत्मा हर व्यक्ति के हृदय में निवास करते हैं। पुराने नियम में ऐसा नहीं था। पुराने नियम में तात्कालिक तौर पर कुछ विशेष कार्यों के लिए लोगों को पवित्र आत्मा दी जाती थी, जैसे मिलाप वाले तंबू के निर्माण के लिए। लेकिन जब वो कार्य खत्म हो जाता था तो पवित्र आत्मा वापस चले जाते थे। इसीलिए दाऊद ने प्रभु से याचना की कि हे प्रभु, राज्य करने के लिए आपने मुझे जो पवित्र आत्मा दी है, मेरे पाप के कारण अपनी आत्मा मुझसे छीन मत लीजिए। पुराने नियम में पवित्र आत्मा का दिया जाना सिर्फ चुने हुए व्यक्तियों के लिए था और वो अस्थाई होता था। नए नियम की जो नई वाचा है उसमें ना केवल प्रभु ने हम सबको सबके बीच में अंतर मिटा दिया, बल्कि प्रभु ने पवित्र आत्मा को हमारे अंदर वास करने के लिए दिया। उसका परिणाम ये हुआ कि नए नियम में हम में से हर व्यक्ति है मंदिर। अब मंदिर की जरूरत नहीं है। और चूँकि हम में से हर व्यक्ति मंदिर है, तो ये जो हमको जो प्रमोशन दिया गया उसके साथ साथ एक और कार्य किया, और वो कार्य यह है कि हम में से हर व्यक्ति को याजक बना दिया गया। पुराने नियम में सिर्फ लेवी गोत्र से जो लोग हारून के हारून के कुटुंब में जन्म लेते थे, सिर्फ वे ही लोग याजक बन सकते थे। नए नियम में प्रभु ने हम में से हर व्यक्ति जिसने उद्धार पाया है, हमको याजक बनाया है। ये भी हमसे जो नई वाचा बांधी है उसका हिस्सा है। तो नई वाचा में बहुत सारे बहुत सारी बातें हैं, ये सब मिलकर नई वाचा है। और नई वाचा जब प्रभु ने हमको दी, उसका पूरा विस्तार प्रभु ने नए नियम की 27 पुस्तकों में दिया है। ना केवल नए नियम की 27 पुस्तकों में दिया है, इस नई वाचा को जब प्रभु ने लागू किया उस समय क्या-क्या बदलाव हुए और क्या-क्या बदलाव होने चाहिए, इन सब का विस्तार भी दिया। उदाहरण के लिए गलातियों की पत्री में हम देखते हैं संत पौलुस के द्वारा पवित्र आत्मा ने यह कहलवाया कि हम गलातिया के विश्वासी लोग चाहे यहूदी बैकग्राउंड से हो या अन्य जाति बैकग्राउंड से हो, लेकिन जब हम एक साथ एकत्रित होते थे तो यहूदी और अन्य जाति अंतर को देखे बिना एक साथ भोजन करते थे। मैं भी करता था, पतरस भी करते थे। लेकिन जब यरूशलेम से कुछ लोग आए जो छुआछूत या भेदभाव मानते थे, तो डर के मारे पतरस ने भी अन्य जातियों से जो लोग प्रभु में आए थे उन लोगों के साथ खाना बंद कर दिया। तब मैंने मुंह पर देखकर पतरस से कहा कि तुम यहूदी होकर, मतलब परमेश्वर के द्वारा चुनी हुई प्रजा होकर, तुम अन्य जातियों के समान व्यवहार कर रहे हो, मतलब जिनको परमेश्वर के वचन की पहचान नहीं है ऐसे लोगों के समान व्यवहार कर रहे हो, और तुम ऐसा व्यवहार कर रहे हो तो तुम अन्य जातियों से किस तरह से एक्सपेक्ट करोगे कि वे यहूदियों के समान व्यवहार करें। तो ये जो नई वाचा प्रभु ने बांधी है नए नियम में या नई वाचा के युग में, उससे संबंधित उपदेश, उससे संबंधित बहुत सारा इतिहास इन 27 पुस्तकों में है। इसलिए इन 27 पुस्तकों को नई वाचा कहा गया है। हिंदी में नया नियम जो अनुभव, जो अनुवाद हुआ है वो या जो उपयोग हुआ है वो गलत है। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, पुरानी वाचा है और नई वाचा है। और ये शब्द जो वाचा या कवेनेंट है, प्रभु का वचन प्रभु के ही वचन के लिए यूज करता है।
इस तरह से प्रभु के वचन में, वचन के बारे में काफी सारे डायरेक्ट शब्द हमको मिलते हैं जो इस बात को याद दिलाता है कि प्रभु का वचन चाहता है कि प्रभु के बच्चे इस बात को स्पष्टतया समझें कि प्रभु का जो अनन्य वचन है, जो अनोखा वचन है, उसको अनोखा ही समझकर एक अनोखे वचन को जो आदर देना चाहिए, वो आदर हर मसीही व्यक्ति अपने जीवन में दे। मैं जो क्लास ले रहा हूं उसके बीच में इधर उधर दो चार प्रैक्टिकल बातें भी बताता, बताते जाना चाहता हूं। इसके पहले भी मैं कई बार अपने मसीही मित्रों को बता चुका हूं कि आज भी कई चर्चेस में जहां पर लोग जमीन पर बैठकर आराधना करते हैं, जब इन चर्चेस में लोग प्रवेश करते हैं तो सबसे पहला क्या काम क्या करते हैं, बाइबल को जमीन पर पटक देते हैं। ऐसे कई चर्चेस जहां पर लोग कुर्सी पे बैठते हैं, वहां भी कई लोगों की आदत है कि आप तो कुर्सी पे बैठेंगे लेकिन उसके पहले बाइबल जमीन पर पटक देंगे। किसी भी भारतीय के लिए सही नहीं है। हम भारतीय लोग आत्मिक बातों का बहुत आदर करते हैं। ये आदत हमने गैर भारतीयों से सीखी है। और मैं आप में से हर व्यक्ति से याचना करना चाहता हूं कि मेरा आपका कोई गैर मसीही मित्र जब इन चीजों को देखता है तो उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उसको लगता है कि अरे बाप रे, ये मसीही लोग, ये ख्रिस्ती लोग, ये ईसाई लोग अपने स्वयं के धर्म ग्रंथ का आदर करना नहीं जानते हैं। आप कहेंगे अरे ब्रदर कहाँ बोलते होंगे, हमने तो कभी नहीं सुना है। आपने नहीं सुना होगा, लेकिन मैंने सैकड़ों बार सुना है। एक उदाहरण दूं जिससे कि आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएं, जिससे आइंदा प्रभु का वचन जो अनोखा है उसका अपमान ना करें। आज से कुछ साल पहले मैं और मुरार में प्रभु की जो सेवा करते हैं भाई जोसेफ वर्गीस, हम दोनों बैंगलोर में एक कॉन्फ्रेंस अटेंड करके बैंगलोर से वापस आ रहे थे। वहीं पर इंडिया के एक बहुत ही प्रसिद्ध मिशन के सैकड़ों मिशनरीज एक कॉन्फ्रेंस के लिए एकत्रित हुए थे। संयोग की बात है कि वो कॉन्फ्रेंस भी तभी खत्म हुआ जब हमारा कॉन्फ्रेंस, ब्रदरन कॉन्फ्रेंस खत्म हुआ। इस कारण कंपार्टमेंट में जो बहत्तर लोग थे उसमें से कम से कम साठ लोग मसीही मिशनरीज थे। बस मुश्किल से बारह एक लोग होंगे जो गैर मसीही थे। तो मैं और जोसेफ साइड बेंच पे बैठे थे, हमारे सामने छह लोग बैठे हुए थे।
छह लोग स्लीपर कोच था, छहों मसीही थे। ऐसा ही सब जगह था। सुबह हुई, सब लोगों ने बाइबल्स निकाले, जम के पढ़ा। उसके बाद उन्होंने एक काम किया जो उस कंपार्टमेंट में यात्रा करने वाले एक व्यक्ति को बहुत ज्यादा अखर गया। वो आदमी उठ के कंपार्टमेंट के एक सिरे से दूसरे सिरे तक गया। उसके बाद मैं और जोसेफ जहाँ बैठे थे वहाँ आया, हमसे पूछा कि भैया आप दोनों ईसाई हैं क्या? तो मैंने कहा हाँ जी हाँ, हम क्रिश्चियंस हैं। वो एक सरदार था, बहुत भक्त सरदार था। उसने कहा कि आपने कभी कोई गुरुद्वारा देखा है क्या? मैंने कहा कि अरे ग्वालियर का सबसे प्रसिद्ध गुरुद्वारा, उसके बगल से तो मैं हर दिन स्कूल जाता था पैदल जाते समय। आपने कभी गुरु ग्रंथ साहब देखा है क्या? मैंने कहा हाँ देखा है। हम लोग उसे कैसे रखते हैं? मैंने कहा वो हमेशा कवर्ड रहता है और एक व्यक्ति वहाँ बैठकर चंवर ढुलाता रहता है जिससे उसके ऊपर मक्खी भी ना बैठे। फिर उन्होंने पूछा कि अच्छा एक बात बताइए, आपने कभी गुरु ग्रंथ साहब को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हुए देखा है क्या? मैंने तो कई बार देखा है। तो मैंने कहा जी जी सरदार जी देखा है। कैसे ले जाते हैं भाई साहब? तो मैंने कहा कि सर पे रख के ही ले जाते हैं, उस पे बाकायदा जो है बहुत आकर्षक कवर रहता है और एक व्यक्ति चंवर ढुलाते हुए जाता है और रास्ते में वो पानी भी छिड़कते चले जाते हैं जिससे कि धूल उड़ के उनके पवित्र ग्रंथ पर ना गिरे। चंवर ढुलाते हैं जिससे कि मक्खी ना बैठे। उन्होंने कहा कि एक बात बताइए भाई साहब, इस पूरे कंपार्टमेंट में कम से कम साठ लोग हैं जो ईसाई हैं। मैं वहाँ से यहाँ तक और यहाँ से वहाँ तक दो चक्कर लगा चुका हूँ। इसमें से सिर्फ आप दो ऐसे हैं जिनकी बाइबल बाहर नहीं दिख रही। तो मैंने कहा सरदार जी पढ़ के हमने वापस थैले में रख लिया है जिससे कि उसका अपमान ना हो। सरदार जी के चेहरे पर प्रकाश आ गया। उन्होंने कहा जरा सामने तो देखिए भाई जी। देखा तो मेरे सामने जो छह मसीही भाई बैठे थे, बाइबल पढ़ने के बाद उन छह लोगों ने वो बाइबल अपने ही बेंच पर रख दिया था। सरदार जी ने कहा कि भाई जी जरा मेरे साथ आइए। तो जिज्ञासा के कारण मैं सब जगह गया, सब जगह।
सारे के सारे कूपे में यही हाल था, सबने बाइबल्स जो है डाल रखे थे। और सरदार जी ने वापस आने के बाद कहा, भाई जी आपने एक बात नोट किया क्या कि ये सब फैमिली वाले लोग हैं और बच्चे खेल रहे हैं इन बेंचों पे और बच्चे बाकायदा बेदर्दी से बाइबल कुचलते हुए जा रहे हैं। मैं क्या कहता, मुझे तो सरेआम किसी ने नंगा कर दिया। सरदार जी ने जो कहा वो बिल्कुल सही बात थी, बच्चे बेदर्दी से बाइबल्स कुचल रहे थे, लेकिन इन मिशनरीज के लिए, मिशनरी से मेरा मतलब भारतीय मिशनरीज के लिए ये दिखाना जरूरी था, सुबह हमने डिवोशन किया है और डिवोशन किया है इसलिए हमने ये बाइबल अपने बेंचेस पर रखा है। बच्चे उस पे लात मार रहे हैं, कुचल रहे हैं हमारी बला से। उस सरदार जी का दिल दहल गया। काफी देर हमारे साथ बैठे रहे, काफी देर बातचीत की। उनको ये अच्छा लगा कि हमने सुबह बाइबल का पाठ करने के बाद थैले में रख दिया है और जब पूछा थैला कहाँ है तो हमने कहा कि ऊपर के कंपार्टमेंट में है। हाँ, सरदार जी बोले यही तो जानना था कि कहीं आपने नीचे तो नहीं रख दिया जहाँ पैर पड़ जाता है। बहुत खुश हुए, काफी देर बैठे रहे, हमने उनके साथ गॉस्पेल शेयर किया। लेकिन ये घटना मैंने इस, इतने विस्तार से आज आपको इसलिए सुनाई कि जब हम प्रभु के वचन के उपदेशों का अध्ययन करते हैं तो हर उपदेश का प्रैक्टिकल एप्लीकेशन होना चाहिए। हम में से कई लोग कहते हैं डॉक्ट्रिन अरे वो बोरिंग है। डॉक्ट्रिन बोरिंग तब होता है जब हम उसके प्रैक्टिकल एप्लीकेशन को भुला देते हैं। मेरे जैसे लोग उसके लिए जिम्मेदार है, क्योंकि हम जब प्रभु का वचन सुनाते हैं तब उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन बताना भूल जाते हैं या उसकी उपेक्षा करते हैं। और इस कारण आज संध्या यदि ये बात मैं आपको ना बताऊँ तो मैं बहुत भारी गलती कर रहा हूँ। और मैं आप सबको बताना चाहता हूँ, प्रभु का वचन अनोखा है, इस तरह का और कुछ भी नहीं है जो पवित्र आत्मा की प्रेरणा से लिखा गया। इस बात को समझकर प्रभु के वचन को पूर्ण आदर ना केवल अपने हृदय में देना है, प्रतिदिन के जीवन में भी देना है। इस बात को समझने के लिए प्रभु हम सबकी मदद करे। आज हम इतने लोग एकत्रित होकर प्रभु के वचन का अध्ययन कर सके, उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। सभी को प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।